मेरा नाम Shadan फरासत है और मैं सुप्रीम कोर्ट में वकील हूँ। आज मैं वायर डॉट इन के लिए एक एक्सप्लेनेशन कर रहा हूँ NRC, एनपीआर और सेंसस पे। और आ, ये समझना बहुत ज़रूरी है, लास्ट एक हफ्ते में काफ़ी सारी चीज़ें पब्लिक डोमेन में आई हैं, लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये तीन कैसी क्या चीज़ें हैं, ये अलग-अलग हैं या साथ-साथ हैं, बहुत कानूनी तरीके से और फैक्चुअली भी। तो सबसे पहले सेंसस क्या होता है? सेंसस एक जन, जिसे हम जनगणना कहते हैं, वो एक गिनती का तरीका होता है, एक पॉपुलेशन को गिनने का तरीका होता है, उसको काउंट करने का तरीका होता है। ये हिंदुस्तान में सबसे पहले 1881 में शुरू किया था, जब आ, आ, हम ब्रिटिश रूल के अंदर थे। हर 10 साल तब से हुआ है। 2011 का जो सेंसस था आ, वो 15वां सेंसस था और अब जो 2021 में सेंसस होगा वो सोलहवां सेंसस होगा। सेंसस आज़ादी के बाद से एक 1948 की एक्ट है, सेंसस एक्ट, उसके तहत होता है। और ये जो एक्ट है, ये प्रोसीजर उसमें सेंसस कैसे होगा उसके सारे प्रोसीजर बताती है। और ये समझ ये समझना ज़रूरी है कि सेंसस एक गिनती का तरीका है हमारी पॉपुलेशन का, मतलब कि हमारे पॉपुलेशन में इतने लोग हैं, इसमें से इतनी औरतें हैं, इतने पुरुष हैं, इसमें इनकी ये एज ग्रुप है, ये रिलीजन है। लेकिन ये हर इंडिविजुअल, हर व्यक्ति को आइडेंटिफाई करने का तरीका नहीं है। वो जो स्कीम है वो आपको एनपीआर में मिलेगी और NR, NRC में मिलेगी, और वो जो है वो सिटीजनशिप एक्ट 1955 के तहत है। अब 1955 से लेकर के 2003 तक हमारी सिटीजनशिप एक्ट जो बताती है कि हम नागरिक कैसे बन सकते हैं, मतलब जो लोग यहाँ के नागरिक ऑलरेडी नहीं, वो बाहर से अगर आ रहे हैं तो वो यहाँ की नागरिकता कैसे एक्वायर कर सकते हैं, उसके सारे तौर तरीके उसमें लिखे गए हैं। तो ये जो एक्ट है ये 1955 से लेकर 2003 तक इसमें कोई रजिस्ट्रेशन या ऑफ सिटीजन्स का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। इसमें कहीं नहीं लिखा था कि कोई रजिस्टर होगा जिसमें सारे जो नागरिक होंगे उनका नाम, पता और बाकी पर्सनल डिटेल डाली जाएंगी। ये 2003 में एक संशोधन आया, जो उस वक्त वाजपेयी जी की सरकार थी, उनके समय एक संशोधन आया जिसमें ये एक सेक्शन 14 ए इंट्रोड्यूस किया गया, जिसमें पहली बार हमारे कानून में ये रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया। और इसमें यह लिखा गया कि ये रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स कैसे बनेगा, इसका तरीका प्रिस्क्राइब किया जाएगा रूल्स में। और 2003 में ही एक citizenship registration of citizens and issue of national identity card rules 2003 आए, जो 10 दिसंबर 2003 से इफेक्टिव है, जिसमें यह बताया गया कि ये नेशनल रजिस्टर कैसे बनेगा सिटीजन्स का। और ये नागरिक का जो रजिस्टर है, इसमें ये इन रूल्स में जो 2003 के रूल्स है, इसमें पहली बार पॉपुलेशन रजिस्टर का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया, जिसे हम एनपीआर कहते हैं। और पॉपुलेशन रजिस्टर क्या हुआ? पॉपुलेशन रजिस्टर ये है, जो लोग किसी भी एरिया में रहते हैं उनका एक रजिस्टर है, चाहे वो नागरिक हो या नागरिक नहीं हो, दोनों सभी लोग जो उस एरिया में रहते हैं उनका ये रजिस्टर है। लेकिन ये रूल्स ये भी बताते हैं कि इसी पॉपुलेशन रजिस्टर के बेसिस पे आपका जो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स है वो बनेगा। तो एक तरह से जो एनपीआर है वो एक बड़ा खेमा है और उसके अंदर एक छोटा खेमा है जिसमें सिर्फ नागरिक होंगे। तो जो लोग रह रहे हैं वो उनका बड़ा खेमा और उसमें से जो जो नागरिक नहीं है उनको निकाल दिया जाए तो छोटा खेमा जो सिर्फ नागरिक हैं वो रहेंगे। तो ये जो डिफरेंट इसमें रूल है, रूल तीन और रूल चार, ये क्लियरली कहते हैं कि पहले आपको एनपीआर की डिटेल लेनी होगी और फिर कोई सरकारी अधिकारी इसको जब NRC बनेगा उसी एनपीआर को वेरीफाई किया जाएगा कि उसमें से कौन-कौन लोग नागरिक हैं और जिनको नागरिक नहीं पाया जाएगा वो निकाल दिए जाएंगे। तो ये कहना किसी भी सरकारी अधिकारी के लिए कि एनपीआर और NRC रिलेटेड नहीं है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि एनपीआर ही NRC का बेस है और सही माने में कानूनी तौर पे एनपीआर का जो एक लौता जो यूज परमिटेड है, जो अलाउड है, वो उसको NRC बनाने के लिए परमिटेड है और कोई भी यूज कानूनी तौर पे एनपीआर का परमिटेड नहीं है कानून में। अब इसका तरीका क्या है, ये एनपीआर NRC में कैसे बनता है, ये 2003 के जो रूल्स हैं इसी में ये प्रॉपरली समझाया गया है। सबसे पहले क्या होगा कि जो सरकारी अधिकारी एक बार एनपीआर की डिटेल ले ली गई है, वो इसमें से फिर उसको पावर दिया गया है कि वो आइडेंटिफाई करेगा कौन से डाउटफुल लोग हैं इसमें जो सिटीजन नहीं हो सकते हैं। उस किस बेसिस पे वो उसे डाउटफुल आइडेंटिफाई करेगा, ये इसमें रूल्स में कहीं नहीं लिखा गया है। तो सरकारी अधिकारी को बहुत बड़ा पावर दिया गया है कि वो वो पॉपुलेशन रजिस्टर में से किसी को भी डाउटफुल मान सकता है और एक बार उसने वो डाउटफुल अगर उसे माना तो वो फिर उसे नोटिस देगा, उसे उसकी सुनवाई होगी जो डाउटफुल सिटीजन है, या तो फिर उसे इंक्लूड किया जाएगा या उसको एक्सक्लूड किया जाएगा और फिर वो रजिस्टर बनेगा जो एक लोकल लोकल लेवल पे लोकल रजिस्टर बनेगा और वो रजिस्टर फिर पब्लिश होगा। और जब एक बार वो पब्लिश होगा तो फिर एक दूसरे रूल के तहत जो भी लोग हैं उस एरिया के उनको ये पावर होगा कि वो उसमें ऑब्जेक्शन डाल सके अपनी अपनी कि भाई ये बंदा जो है ये तो यहाँ का नागरिक नहीं है, ये सिटीजन नहीं है, इसे हटाइए, ये बाहर से आया है। तो उसके बाद ऑब्जेक्शंस के बाद अगर किसी के नाम के अगेंस्ट ऑब्जेक्शन आया तो फिर जो सरकारी अधिकारी है फिर वो एक बार फिर उसे वेरीफाई करेगा कि हाँ ये सिटीजन या नागरिक है या नहीं, और फिर एक फाइनल लिस्ट बनेगी जो लोकल लेवल पे लोकल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स है और लोकल से फिर वो डिस्ट्रिक्ट बनती है, डिस्ट्रिक्ट से स्टेट और स्टेट से फिर उसी तरह से एक नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन बनता है।
तो ये जो तरीका है इसमें आप ये देख सकते हैं कि एनपीआर जो है उसी के बेसिस पे, उसी के वेरिफिकेशन पे उससे NRC बनता है और पहले सरकारी अधिकारी खुद चेक करता है कि वो पर्सन सिटीजन है या नहीं, और उसके बाद पब्लिक में ऑब्जेक्शन लेके पब्लिक भी ऑब्जेक्शन दे सकती है। ये Assam में जो दूसरा पार्ट है जो पब्लिक ऑब्जेक्शन का, इसमें बड़ी प्रॉब्लम्स हुई थी क्योंकि बहुत तरह के लोगों ने गलत सलत ऑब्जेक्शंस भी डाले थे। किसी के किसी को अपने किसी पड़ोसी से प्रॉब्लम है तो उसने ऑब्जेक्ट कर दिया कि भाई ये नागरिक नहीं है, किसी के ऑफिस में किसी से लड़ाई है तो उसने भी ऑब्जेक्ट कर दिया। तो लोग फिर अपना फिर एक बार उन्हें एक बार सरकार को तो दिखाई दिया है लेकिन किसी ने ऑब्जेक्शन डाल दिया तो फिर एक बार फिर उन्हें दिखाना पड़ेगा कि भाई हम नागरिक कैसे हैं। तो ये एक बहुत ही प्रॉब्लमेटिक प्रोसीजर है। दूसरी चीज़ ये, एक तो कानूनी तौर से एनपीआर और NRC पूरी तरह से एक ही कानून के पार्ट हैं जो सेंसस से अलग है, जो आ, आ, एक एक ही रूल्स का भी पार्ट है। लेकिन अगर हम जो सरकार इसे आज इम्प्लीमेंट कर रही है वो देखें तो उसके तहत भी ये देखने में आ रहा है कि आ, जो एनपीआर है वो एक NRC के ही तरफ लीड कर रहा है। अब ये एक instruction manual for updation of NPR है, जो सरकारी मुलाजिम जो एनपीआर की प्रक्रिया करेंगे उनके लिए ये एक तरह का इंस्ट्रक्शन मैनुअल है, जिसमें क्वेश्चन नंबर तेरह दिया गया है। और ये क्वेश्चन नंबर तेरह ये डिटेल मांगता है कि आपके माता-पिता की जगह क्या थी पैदाइश की, और मतलब जहाँ पे उनका जन्म हुआ था, और दूसरा उनकी डेट क्या थी जन्म की। ये जो दोनों इंफॉर्मेशन है इसका पर्पस समझने की हमें ज़रूरत है। पहली बात, ये जो 2011 में एनपीआर हुआ था उसमें ये इंफॉर्मेशन और भी कुछ चार पांच इंफॉर्मेशन नहीं मांगी गई है पर्सनल इंफॉर्मेशन, बट ये इंफॉर्मेशन भी नहीं मांगी गई थी। और इसका रेलेवेंस ये है कि जो सिटीजनशिप एक्ट का सेक्शन तीन है उसमें तीन तरह से लोग नागरिक बनते हैं भारत के बाय बर्थ, मतलब पैदा होने से, यहाँ पे भारत में पैदा होने से तीन तरह से लोग नागरिक बनते हैं, तीन क्लास हैं। अगर आप उन्नीस सौ सतासी के पहले पैदा हुए हैं, आपका जन्म उन्नीस सौ सतासी से पहले हुआ है, तो आ, ये काफी है कि आप खुद पैदा हुए यहाँ भारत में। आपके माता-पिता कहाँ पैदा हुए उसकी जरू-, वो दिखाना जरूरत नहीं, उसकी जरूरत नहीं है। अगर आप उन्नीस सौ सतासी से 2003 के बीच में पैदा हुए तो आप खुद तो यहाँ पैदा होना ही है, प्लस आपके माता या पिता उनमें से एक, आपके पेरेंट्स में से कोई एक भी भारत के नागरिक होने चाहिए। ये अगर दूसरा क्लास है उन्नीस सौ सतासी से लेकर 2003 तक। और 2003 के बाद जो लोग यहां पैदा हुए उनको ये दिखाना है कि वो यहां पैदा हुए, सेकंड नंबर पे कि कम से कम उनके माता या पिता भारत के नागरिक हैं, और एडिशन में तीसरी चीज कि उनके जो एक माता या पिता तो हैं ही, और दो दूसरा पर्सन है, या अगर भारत के नागरिक माता हैं तो पिता और वाइसा वर्सा, तो वो इलीगल माइग्रेंट नहीं है। तो ये एक एडिशनल रिक्वायरमेंट और ऐड हो गई है। तो इस ये देख के लगता है कि आपके माता पिता के जन्म स्थान और उनकी जन्म तिथि, ये दोनों पूरी तरह से आपके नागरिकता के डिटर्मिनेशन के लिए ज़रूरी हैं और इसीलिए ये इंफॉर्मेशन भी एनपीआर में इस बार मांगी जा रही है। तो सरकार का ये कहना कि एनपीआर और NRC में कोई संबंध नहीं है, ये पूरी तौर पे गलत है। मैंने जैसा बताया, कानूनी तौर पे, कानून के बेसिस पे एनपीआर का सिर्फ एक ही इस्तेमाल हो सकता है, वो NRC बनाने के लिए। और दूसरी चीज, जिस तरह से सरकार ने इसे एक्चुअली रोल आउट किया है, उससे भी ये लग रहा है कि इस डेटा का इस्तेमाल NRC बनाने के लिए होगा। तो ये सरकार का सिर्फ ये कहना कि हम NRC नहीं, सरकार ने तो ये भी नहीं कहा कि हम NRC नहीं लाएंगे, सरकार ने सिर्फ इतना कहा है कि अभी NRC पे कोई बात नहीं हुई है। लेकिन बात नहीं भी हुई हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि कानून जो आज है वो NRC और एनपीआर दोनों को एक साथ लेके चलता है। और अगर सरकार को सही में देश की जनता को आश्वस्त करना है कि हाँ हम NRC नहीं ला रहे हैं, तो सेक्शन 14 ए जो सरकार को NRC लाने की पावर देता है सिटीजनशिप एक्ट 1955 का, उसको रिपील करके उसको ख़त्म करना चाहिए। तब सही मायने में जो कानूनी व्यवस्था आज है वो 14 ए के तहत और 2003 के तहत के जो रूल्स हैं उसके तहत वो ख़त्म हो जाएगी। तभी देश के लोग आश्वस्त हो सकते हैं कि हाँ पूरे देशव्यापी NRC नहीं आ रहा है। उसके अगर वैसा कोई आश्वासन लॉ को रिपील करके नहीं आया तो फिर सरकार का कहने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि सरकार अगर अपना कल मन बदल ले और NRC लाने का डिसीजन ले ले तो वो सिर्फ एक एग्जीक्यूटिव नोटिफिकेशन दूर है और वो एक दिन के अंदर किया जा सकता है। धन्यवाद।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।